Namaskar doston, स्वागत है आप सभी का help how YouTube channel में। आज के इस video में बात करने वाले हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मतलब भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई बैंक में आप जो है ऑनलाइन अकाउंट कैसे खोल सकते हैं घर बैठे, एक सेविंग अकाउंट, एक डिजिटल अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं, आज के इस video में बताएंगे। और अपने mobile से, इसमें आपको कहीं भी branch पर जाने की आवश्यकता नहीं है, केवल अपने mobile से ही घर बैठे ओपन कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास जो है aadhar card और pan card होना जरूरी है और aadhar card में mobile number register भी होना जरूरी है, क्योंकि अकाउंट ओपन करते समय आपको जो है ओटीपी का जरूरत पड़ेगा। अकाउंट कैसे ओपन करना है इन सब के बारे में आपको इस video में पूरा विस्तार से बताएंगे। और इसके लिए आपको जो है video kyc का जरूरत पड़ेगा, मतलब video call के माध्यम से जो है आपका एक तरह से अकाउंट ओपन होगा। कैसे ओपन करना है ये आपको इस video में पूरा विस्तार से बताएंगे। अगर आप जानना चाहते हैं तो video को देखते रहिए और video में आगे बढ़ते video को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए आज का हम video शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं सर्च करना है yono SBI। Search करने के बाद यहाँ पर मैं yono SBI का ऑफिशियल ऐप देखने को मिल जाएगा। इंस्टॉल पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर ये ऐप डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद यहाँ पर ये इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पर मैं थोड़ा सा इंतजार कर लेना है। इंस्टॉल हो जाने के बाद हमें ओपन पर क्लिक करना है और इस ऐप को ओपन करना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये ऐप उसी तरीके से यहाँ पर ये ओपन होगा। यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये yono SBI app की तरफ से लोकेशन के लिए अनुमति मांग रहा है, तो यहाँ पर मैं वाइल यूजिंग the app पर क्लिक करना है और इसे अनुमति दे देना है। इसके बाद यहाँ पर मैं न्यू टू SBI पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये कुछ तरीके से हमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैं एक ऑप्शन दिखाई देगा ओपन सेविंग अकाउंट का, इस पर हमें क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं दो तरह के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, open a digital saving account, यहाँ पर दो ऑप्शन है, विदाउट branch विजिट और विथ branch विजिट। तो यहाँ पर मैं mobile से जो है अकाउंट ओपन करना है तो विदाउट branch विजिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ये कुछ तरीके से आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर मैं जो है इसके बारे में कुछ जानकारी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ये लिखा है फुल kyc अकाउंट, मतलब एक तरह से जो अकाउंट ओपन होगा या फुल kyc का अकाउंट ओपन होगा। और यहाँ पर एक तरह से यह video call के माध्यम से इसका verification होगा। और यहाँ एक तरह से इस अकाउंट में जो आप जो है आप जितना चाहे उतना बैलेंस आप रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैं नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा सबमिट का, सबमिट पर हमें क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं दो तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे, स्टार्ट ए न्यू एप्लीकेशन और रिज्यूम एप्लीकेशन। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, स्टार्ट ए न्यू एप्लीकेशन पर हमें क्लिक करना है। अगर मान लीजिए आपका एप्लीकेशन एक तरह से मतलब कहीं कट जाता है तो आप चाहें तो रिज्यूम जो है आप फिर से कर सकते हैं, मतलब फिर से आप उसमें लॉगिन कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर ये कुछ तरीके से आ जाएगा।
इसके बारे में सकते हैं यहाँ पर जानकारी लिखा गया है एक तरह से यहाँ पर एक तरह से यह पेपरलेस अकाउंट ओपनिंग होगा, मतलब इसमें जो है कोई भी आपको कागज पत्र का जरूरत नहीं पड़ेगा, branch जाने का आपको जरूरत नहीं है। और एक तरह से यहाँ पर हमें जो है रुपये का debit card मिलेगा। और यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान रखना है कि हमारे पास जो है aadhar card और एक तरह से pan card जो है होना चाहिए। इसके अलावा जो है हमें कुछ और बातों का ध्यान रखना है कि एक तरह से जो है आप जो है मतलब है असम एंड मेघालय और जो यहाँ पर लिखा है जम्मू और कश्मीर, एक तरह से यहाँ के आपको नहीं होने चाहिए। अगर आप यहाँ के हैं तो आप जो है अकाउंट ओपन नहीं कर पाएंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद यहाँ पर मैं नीचे जो है इस बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो है अपना mobile number लिख देना है, जिस mobile number से अकाउंट खोलना चाहते हैं यहाँ पर आपको mobile number लिख देना है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, अपना mobile number लिखते हैं। इसके बाद अगर आप अपना ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पर लिख देना है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आप जो है इस बैंक का प्राइवेसी पॉलिसी पढ़ना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके जो आप पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे जो है सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद आपके mobile number पर जो ओटीपी आएगा ओके पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें ओटीपी का इंतजार करना है और यहाँ पर हमें ओटीपी को लिख देना है। अगर आपको ओटीपी नहीं मिलता है तो रिसेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर ये क्या होगा कि मोबाइल पर नंबर पर जो है दोबारा ओटीपी आएगा। इसके बाद यहाँ पर ये आपको जो ओटीपी मिल जाएगा, यहाँ पर हमें क्या करना है, ऑटो फिल कर देना है या फिर ओटीपी को यहाँ पर मैं देख करके लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर ये ओटीपी यहाँ पर ये ऐड हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, नीचे सबमिट पर हमें क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है एप्लीकेशन का पहले पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा, तो अपने हिसाब से आपको क्रिएट कर लेना है। और यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि पासवर्ड में एक तरह से आपको जो है कैरेक्टर्स, लेटर, सिंबल का यूज करना है। मतलब एग्जाम्पल के लिए जैसे एक दो तीन चार at zero eight capital A small B C, इस तरीके से जो आपको एक मजबूत पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड लिखने के बाद यहाँ पर हमें नीचे जो है सिक्योरिटी क्वेश्चन ऐड करना पड़ेगा, इस पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें कई तरह के सिक्योरिटी क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, अपने हिसाब से आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, पहले वाले को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद जो भी आप इसका आंसर देना चाहेंगे यहाँ पर आपको आंसर लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अपनी वेबसाइट का नाम लिख देते हैं helphow. इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार करना है। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर इसके बारे में कुछ जानकारी लिखा गया है कि एक तरह से ये एप्लीकेशन जो है पंद्रह दिन तक तरह से ये काम करेगा। तो यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है। यहाँ पर मैं ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं क्या करना है, इस बॉक्स में मैं क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर मैं नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ये छह स्टेप है जिसमें ये अकाउंट ओपन होगा। यहाँ पर ये पहला ये पर्सनल डिटेल्स है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है और यहाँ पर हमें इस बॉक्स में क्लिक करना है और इसे हमें स्वीकार करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
इसके बाद यहाँ पर ये कुछ तरीके से हमें देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद जो भी आपका आधार कार्ड का नंबर होगा, यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। अब इसके बाद जो भी आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर जो है छः अंकों का ओटीपी आएगा। तो यहाँ पर आपको जो है ओटीपी का इंतजार कर लेना है। सकते हैं यहाँ पर ये ओटीपी आ चुका है। यहाँ पर हमें ओटीपी को लिख देना है। अगर आपको ओटीपी नहीं मिलता है तो आप रिसेंड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे जो है सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ये सबमिट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा इंतजार कर लेना है। इसके बाद जो भी आपके आधार कार्ड में जानकारी होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर ये आधार कार्ड के बारे में जानकारी आ चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है और नेक्स्ट पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपका जो भी आधार कार्ड में एड्रेस होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद जो भी आपका सब डिस्ट्रिक्ट होता है, अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपका जो भी सब डिस्ट्रिक्ट होता है यहाँ पर, अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपका जो भी एक तरह से सब डिस्ट्रिक्ट होता है यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो जो भी आपका होगा यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपका जो भी विलेज या टाउन होगा यहाँ पर आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। जो भी इसमें दिया गया रहेगा, देख सकते हैं यहाँ पर ये बहुत तरह का यहाँ पर ये दिया गया है, तो आपको अपने हिसाब से जो चेक कर लेना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपका मान लीजिए जो भी यहाँ पर तरह से एक एड्रेस दिया हुआ है, अगर मान लीजिए एक तरह से हुआ जो, जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है, जो भी आपका जहाँ पर रह रहे हैं, अगर मान लीजिए अलग है तो आप चाहें तो इस बॉक्स में क्लिक कर सकते हैं। तो तरह से हमारा जो तरह से सेम है तो यहाँ पर इसको रहने देते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैं क्या करना है, नेक्स्ट पर हमें क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद जो भी आपका pan card होगा आपको उसके बारे में जानकारी यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा। जो भी आपके pan card पर जो नंबर होता है यहाँ पर आपको लिख देना है। देख सकते हैं यहाँ पर ये pan card है तो यहाँ पर यहाँ पर ये नंबर लिखा गया है, जो भी इसका नंबर होता है यहाँ पर आपको इसको जो है लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद जो भी आपके आधार कार्ड में फोटो होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर हमें नीचे आना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अकाउंट खोलते समय अगर एप्लीकेशन कट जाता है तब आपको जो है फिर से इस ऐप को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है ओपन सेविंग अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको विदाउट ब्रांच विजिट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है रिज्यूम एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो भी आपने मोबाइल नंबर लिखा था एप्लीकेशन में यहाँ पर आपको लिख देना है और जो भी पासवर्ड लिखे थे यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है रिज्यूम पर क्लिक करना है। अगर आप भूल चुके हैं तो आपको जो है फॉरवर्ड कर लेना है। यहाँ पर हम रिज्यूम पर क्लिक करते हैं। इसके बाद एक तरह से यहाँ पर दोबारा जो इसमें ये लॉगिन हो जाएंगे। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन को भरना है। तो अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप जो अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई डिग्री है तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो प्रोफेशनल को सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हम प्रोफेशनल को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार करना है।
अब इसके बाद यहाँ पर हमें मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर हम अनमेरिड को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार करना है। अब यहाँ पर हमें अपने बारे में जो है एडिशनल जानकारी भरना है, मतलब कुछ अन्य जानकारी भरना है, जैसे कि एक तरह से जो भी जन्म स्थान का नाम हो गया, इसके अलावा जो भी फादर का नाम हो गया, मदर का नाम हो गया, इन सब जानकारियों को जो आपको यहाँ पर भरना है। तो यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा इंतजार कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें इन सब जानकारियों को भरना है। तो जो भी आपका जन्म स्थान का नाम होगा यहाँ पर आपको लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको हम लिखते हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर कोई मेडन नेम है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो इसके बाद यहाँ पर हमें जो है फादर्स नेम को सिलेक्ट करना है, मतलब पिता का नाम। तो जो भी टाइटल लगाते हैं आपको यहाँ पर पहले सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद जो भी आप एक तरह से फादर का first name, middle name, last name होगा यहाँ पर आपको लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको हम यहाँ पर लिखते हैं। तो यहाँ पर हमें केवल फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखना है। तो यहाँ पर हम क्या लिखते हैं, इसको फर्स्ट नेम लास्ट नेम यहाँ पर हम लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें मदर्स नेम को हमें सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर जो भी टाइटल होगा यहाँ पर हमें टाइटल को जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो भी फर्स्ट नेम होगा यहाँ पर हमें लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको हम लिख देते हैं। और जो भी लास्ट नेम या फिर मिडिल नेम होगा जो भी यहाँ पर हमें लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे जो है इस बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें अपने बारे में कुछ और जानकारी भरना है, जैसे कि एक तरह से जो भी आपका व्यवसाय हो गया, ऑक्यूपेशन हो गया, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको जो अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप जो है कोई नौकरी करते हैं तो आपको जो है सर्विस को सिलेक्ट कर लेना है, या फिर कोई अदर्स हैं तो आपको अदर्स को सिलेक्ट कर लेना है, या फिर अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो बिजनेस को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अदर्स को हम जो है सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैं जो है थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है और यहाँ पर हमें बैक पर क्लिक करना है। लेकिन यहाँ पर ये बैक करने पर एक तरह से अदर्स में जो है कुछ यहाँ पर ये सिलेक्ट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसमें हम not categorise पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर ये लिखा है इंटर कैटेगरी। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसमें जो है अपने हिसाब से आपको जो है लिख देना है। यहाँ पर हम जो है इसमें कैटेगरी में लिख देते हैं यूट्यूबर, यहाँ पर लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पर इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ये लिखा है annual income can not be zero for selected occupation type. तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, एनुअल इनकम को जो है तरह से हम पचास हज़ार तक से क्या करते हैं, कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें जो है तरह से अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है, मतलब किस धर्म के हैं। तो यहाँ पर जो भी आपका धर्म होगा आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हम हिंदू को जो है सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें जो अपना कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, जिस कैटेगरी में आते हैं आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हम ओबीसी हैं तो ओबीसी को हम सिलेक्ट कर लेते हैं, ओबीसी कैटेगरी को। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नॉमिनी डिटेल्स ऐड करना है, मतलब नामांकन करना है। तो जिसका भी आप करना चाहते हैं यहाँ पर आपको लिख देना है। तो यहाँ पर जो भी फादर करना चाहते हैं तो आपको जो है यहाँ पर फादर का जो भी नाम होगा यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद जो भी संबंध होगा, जो भी रिलेशनशिप होगा यहाँ पर आपको लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, लिख देते हैं फादर। इसके बाद जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ पर हमें लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको हम लिख देते हैं।
इसके बाद यहाँ पर लिखा है गार्जियन नेम्स लिखा है, तो अगर माइनर है तो यहाँ पर हमें लिख देना है, नहीं तो छोड़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर लिखा है गार्जियन एज लिखा है, तो जो भी एज होगा यहाँ पर लिख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो छोड़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये कुछ तरीके से आ जाएगा और यहाँ पर मैं जो है इसका मतलब हमें एड्रेस ऐड करना है, नामांकन जो भी आप कर रहे हैं तो यहाँ पर जो भी एड्रेस होगा यहाँ पर आपको लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, लिखते हैं विलेज, जो भी विलेज होगा। इसके बाद जो भी एड्रेस लाइन टू में आप चाहें तो लिख सकते हैं पोस्ट ऑफिस, जो भी पोस्ट ऑफिस होगा तो यहाँ पर लिखते हैं पोस्ट, यहाँ पर लिख देते हैं। इसके बाद जो भी पिन कोड होगा यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर जो भी एक तरह से इसका स्टेट होगा ऑटोमेटिक यहाँ पर ये आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद यहाँ पर सकते हैं लिखा है no branch available for your pin code, मतलब एक तरह से जो हमारा पिन कोड है उस पर जो है कोई भी एसबीआई का ब्रांच नहीं है। तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, दूसरा हमें कोई ब्रांच हमें सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमें ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं ब्रांच खोजने के जो है हमें दो तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे, ब्रांच नेम और ब्रांच कोड। अपने हिसाब से आप जो है सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, ब्रांच नेम को हम सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें जो है ब्रांच नेम को लिख देना है। तो जहाँ पर भी आप अपना ब्रांच बनाना चाहते हैं यहाँ पर आपको लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, ब्रांच नेम यहाँ पर हम लिखते हैं और यहाँ पर हम सर्च करते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो भी होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है और नेक्स्ट पर हमें क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ये ब्रांच जो है यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो एडिट पर क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर हमें नीचे आना है और नेक्स्ट पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर हमें थोड़ा सा जो हमें इंतजार करना है। इसके बाद सकते हैं यहाँ पर इसका टर्म्स कंडीशन अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, एडिट टर्म्स एंड कंडीशन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ये जो भी इसका टर्म्स कंडीशन है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे आना है और यहाँ पर हमें इस बॉक्स में जो है क्लिक करना है। तो यहाँ पर पहले जो इसे नीचे लाना पड़ेगा, यहाँ पर मैं क्या करना है, इसमें नीचे लेते आना है। इसके बाद यहाँ पर मैं इस बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर जो है फिर से जो है ओटीपी आएगा। देख सकते हैं यहाँ पर ये ओटीपी जो है आ चुका है। यहाँ पर मैं ओटीपी को देख लेना, देख सकते हैं यहाँ पर ये ओटीपी आ चुका है दो सौ अस्सी चार सौ चौंसठ। यहाँ पर मैं क्या करना है, ओटीपी को लिख देना है दो सौ अस्सी चार सौ चौंसठ। इसके बाद यहाँ पर मैं नीचे जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर मैं थोड़ा सा इंतजार करना है। इसके बाद यहाँ पर ये डेबिट कार्ड के बारे में जानकारी आ चुका है। तो यहाँ पर आप से जो भी आप जिस नाम का डेबिट कार्ड बनाना चाहते हैं यहाँ पर आपको नाम को लिख देना है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, नाम को इसको रहने देते हैं इतना। इसके बाद सकते हैं यहाँ पर इसके बारे में जानकारी लिखा गया है। एक तरह से मतलब एक तरह से आपका जो कार्ड है कब आपको मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा एक तरह से ये अकाउंट ओपन होने के बाद एक तरह से आपको जो पंद्रह दिन बाद जो आपको मिल जाएगा। अब इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर इसके बारे में कुछ यहाँ पर लिखा गया है एड्रेस के बारे में, मतलब एक तरह से जो भी आपके आधार कार्ड में एड्रेस है उस पर एक तरह से जो है आपका कार्ड ये बन के जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो थोड़ा सा इंतजार करना है।
अब इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक तरह से ये टोकन नंबर तरह से जनरेट हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर इसके बाद में यहाँ पर हमें जानकारी में देखने को मिल जाएगा। और तरह से यहाँ पर हमें कैसे जो है तरह से हमें मोबाइल बैंकिंग चलाना है, कैसे हमें नेट बैंकिंग चलाना है, इसके बारे में जो हम आगे आपको वीडियो बना के बता देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, नीचे आना है और यहाँ पर हमें इस बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, नेक्स्ट पर हमें क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर सकते हैं लिखा है video KYC प्रोसेस, देख सकते हैं इसके बारे में कुछ जानकारी लिखा गया है। मतलब एक तरह से अब इसके बाद जो है इसका वीडियो KYC शुरू होगा। तो इसमें आपको जो है कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि आपके पास जो है मतलब आधार कार्ड जो और pan card जो आपके पास होना चाहिए, क्योंकि एक तरह से pan card का एक तरह से फोटो जो है कैप्चर होता है, फोटो खींचा जाता है। इसके अलावा एक तरह से आपको जो है मतलब वीडियो KYC में आपको खुद से एक तरह से आपको जो है खुद आपको मतलब KYC कराना है, मतलब किसी और को नहीं लगाना है। और आपको यहाँ पर एक तरह से जो है आपको एक कागज़ भी लेना है ए फोर साइज का, और एक तरह से आपको जो है एक नीला कलम भी आपको ले लेना है। इन सब बातों का आपको जो एक तरह से ध्यान रखना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे आना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है गेट रेडी, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है complete video call within पाँच वर्किंग डे, देख सकते हैं। मतलब एक तरह से आपको जो है अब पाँच दिन के अंदर जो है एक तरह से आपको पूरा कर लेना है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसके बारे में कुछ जानकारी लिखा गया है कि एक तरह से आपका जो है इंटरनेट कनेक्शन एक तरह से सही होना चाहिए एक तरह से, और आपके फोन में एक तरह से जो है लोकेशन भी आपके चालू होना चाहिए। तो इन सब बात को आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और स्टार्ट वीडियो कॉल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर लिखा है you will be redirect a third party website of completion of video KYC. अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ओके पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये क्या होगा कि तरह से एक तरह से आपका जो भी क्रोम ब्राउजर है इसमें एक तरह से ये क्या होगा, ये ओपन हो जाएगा और एक तरह से यहाँ से जो है इसका ये वीडियो KYC जो है ये शुरू होगा।
अब इसके बाद यहाँ पर हमें कुछ ही तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद सकते हैं यहाँ पर ये इस तरीके से आ चुका है। यहाँ पर एक तरह से हमें नीचे आना है और स्टार्ट जर्नी पर हमें जो है क्लिक करना है। अब इसके बाद सकते हैं यहाँ पर लिखा है ओरिजिनल pan card, हमारे पास जो है एक तरह से pan card होना चाहिए। और यहाँ पर सकते हैं लिखा है white sheet of paper and pen, मतलब एक तरह से हमारे पास जो है कागज़ एक तरह से और कलम होना चाहिए। इन सब बातों का हमें ध्यान रखना है। इसके बाद सकते हैं यहाँ पर लिखा है I am ready, इस पर हमें जो है क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है इन सब चीज़ों को अलाउ करना है, कैमरा, माइक्रोफोन, लोकेशन को हमें अलाउ करना है। यहाँ पर हमें नीचे आना है और अलाउ परमिशन पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर हमें क्या करना है, अलाउ पर हमें क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें माइक्रोफोन, यहाँ पर हमें ओके पर क्लिक करना है और अलाउ कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें जो है थोड़ा सा इंतजार करना है। अब इसके बाद एक तरह से जो भी एक तरह से KYC का प्रोसेस एक तरह से शुरू हो जाएगा।
दोस्तों वीडियो KYC हो जाने के बाद जो है आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक बात बताते हैं कि वीडियो KYC में जो है आपसे क्या पूछा जाता है। तो वीडियो KYC में एक तरह से जो भी आपका नाम हो गया, फादर का नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, इसके अलावा एक तरह से आपका जो भी pan card का फोटो होता है उसे एक तरह से जो है आपके बैक कैमरे से कैप्चर किया जाता है, फोटो खींचा जाता है। इसके अलावा एक तरह से आपका जो भी सिग्नेचर हो गया, जो भी हस्ताक्षर हो गया, उसे एक तरह से जो है उसका भी फोटो खींचा जाता है। इसके अलावा एक तरह से
आपका एक तरह से फोटो खिंचा जाता है। तो ये सब जो है एक तरह से बहुत ही आसानी से हो जाएगा। इसके बाद जो आपका अकाउंट जो है तुरंत ही ओपन हो जाएगा। अब इसके बाद आपको जो है आपके मोबाइल नंबर पर भी आपको जो मैसेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैसेज को ओपन करके दिखा देते हैं। यहाँ पर आपका एक तरह से जो भी अकाउंट नंबर होगा यहाँ पर आपको जो है तुरंत ही आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आपको जो है कई तरह के मैसेज देखने को मिल जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पर ये इसके बारे में जानकारी आ चुका है। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है dear customer you have successfully register for SBI internet banking. जो भी आपका नेट बैंकिंग का यूजर नेम होगा, पासवर्ड होगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और एक तरह से इस एक तरह से मतलब जो भी आपको यूजर नेम पासवर्ड मिला है, इसे एक तरह से आप जो है केवल एक बार जो है आप केवल लॉगिन कर, करने के लिए यूज कर सकते हैं। कैसे आपको लॉगिन करना है इसके बारे में हम अलग से वीडियो बनाएंगे। अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको जो है वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा। इस तरीके से आप चाहें तो खाते को खोल सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों अगर आपको कोई समस्या सुझाव है इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, उसका जवाब हम जरूर देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank for watching, subscribe to my channel.